लालू प्रसाद और राबड़ी देवी का तस्वीर हटा करके और चुनाव लड़ सकते हैं।
जी जी। जी।
दोनों खेमे की बात करें तो अधिक सीट भारतीय जनता पार्टी के पास है।
जी। भारतीय जनता पार्टी।
भारतीय जनता पार्टी को अपना दबदबा बनाना है और उसकी तैयारी शुरू हो चुकी है।
नमस्कार, खेल समझिए में आपका स्वागत है। कुछ ऐसी चर्चाएं Bihar में अभी चल रही हैं, कुछ ऐसी राजनीतिक हलचलें Bihar में हो रही हैं जो कि पब्लिक डोमेन में अभी तक नहीं आई हैं, जो कि आप तक नहीं पहुंच पाई हैं। इस मुद्दे पर हमारे साथ बाबा हैं, बाबा से हम जानेंगे। बाबा, नीतीश बाबू के तीर से तेजस्वी अखिलेश का भाजपा ने किया शिकार, आखिर कैसे शिकार कर लिया?
देखिए सागर, सबसे बड़ी बात यह है कि जो इस देश में राजनीतिक माहौल बन गया है उस माहौल में विश्वसनीयता समाप्त हो गई है।
जी।
और पीठ में छुरा घोंपने वाली बात तो आपने सुना ही होगा, अब तीर भोंकने वाली बात जो है वो शुरू हो गई है।
जी। जी।
नीतीश कुमार ने 2013 में जो अपने तीर से भाजपा का शिकार किया, नरेंद्र मोदी का शिकार किया, इनफैक्ट कर लीजिए, क्योंकि नरेंद्र मोदी को जैसे ही प्रधानमंत्री का उम्मीदवार बनाया गया उन्होंने तीर भोंक करके अपने आप को अलग कर लिया।
जी। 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 जी।
उसके बाद एक समय आया 2015 का, जहां नीतीश कुमार लालू के साथ जुड़े, कांग्रेस सहयोगी दलों के साथ थी, महागठबंधन बना और नीतीश कुमार ने फिर दो साल के अंदर में ही एक बार तीर फिर से तीर भोंक दिया।
जी। जी।
और लालू प्रसाद कांग्रेस के पीठ में या सीने पे जहां भी कह लीजिए आप, तीर भोंक करके वो फिर से, जिसको तीर भोंके थे पहली बार उसका घाव भर गया था, तो उसके साथ चले आए।
जी, जी।
लेकिन ये भी कंटिन्यू नहीं कर पाया। सत्रह से लेकर के 2022 तक इन पाँच सालों में नीतीश कुमार बार बार ये कोशिश करते रहे कि अब अगला स्टेप क्या उठाएंगे, अब अगला उनका एक्शन क्या होगा।
जी।
तो उन्होंने एक बार फिर से भारतीय जनता पार्टी के सीने पे तीर भोंका और फिर से महागठबंधन की तरफ आ गए।
हम्म। तरफ आ गए।
ये नीतीश कुमार की राजनीतिक प्रकृति रही है।
जी।
लेकिन अब उम्र के हिसाब से वो बूढ़े हो गए हैं, तो बूढ़ा शेर कंगन फेंक करके अपने लिए जुगाड़ करता है चारा का।
जी। जी। जी जी। जी जी।
अमित शाह आए, अमित शाह के हाथ में एक बार फिर से उन्होंने तीर थमा दिया और कहा कि अब लीजिए इस तीर से जिसका इसका शिकार करना हो करिए, हमको बकस दीजिए।
जी। अच्छा। कर लीजिए। अच्छा।
जो नजर आ रहा है वही नजर आ रहा है, क्योंकि यहां से अमित शाह के जाते ही तीनों राज्य के मुख्यमंत्रियों की घोषणा हो जाना और घोषणा होने के साथ साथ हिंदी पट्टी के राज्यों में यादव को एक बार लंबे समय के बाद, बाबूलाल गौर के बाद ये पहले ऐसे मुख्यमंत्री होंगे मोहन यादव, डॉक्टर मोहन यादव, जो यादव समाज से हैं और यादव समाज से अगर किसी को दिया है प्रतिनिधित्व यूपी और Bihar से, दिल्ली से सटे हुए जगहों पे, तो इसका
जी जी। जी। जी, बिल्कुल बिल्कुल। जी। जी बिल्कुल। जी जी। जी। यादव समाज के। जी। जी जी। यूपी और Bihar को साधने की कोशिश की जा रही है।
इसका सीधा मतलब है कि 120 सीटों पे नज़र है और ये कहीं ना कहीं नीतीश कुमार से मीटिंग के बाद ही संभव हो पाया।
जी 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 जी। संभव हो पाए।
खैर, इन सारी बातों को लेकर के अब आपको एक चीज़ बहुत बारीकी से समझनी होगी कि नीतीश कुमार जब 2022 में, लगभग आज से 13-14 महीने पहले, लालू प्रसाद के साथ आए, लालू प्रसाद नहीं कहा जा सकता है, वो तेजस्वी यादव के साथ आए, क्योंकि लालू प्रसाद की नाराजगी तब भी थी कि हम उसी शर्त पे इनके साथ कोई साठगांठ करेंगे जब आप तेजस्वी यादव को मुख्यमंत्री बनाएंगे।
जी बाबा। जी। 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 अच्छा। हम्म।
तो नीतीश कुमार ऐसा कभी कर सकते हैं क्या? नीतीश कुमार ने कभी घाटे का सौदा नहीं किया है।
जी।
अगर नीतीश कुमार को मुख्यमंत्री की कुर्सी से समझौता करना ही होता तो भारतीय जनता पार्टी बेहतर विकल्प थी।
जी जी। बिल्कुल बिल्कुल।
भारतीय जनता पार्टी की तरफ से उनको कई ऑफर मिले थे।
बिल्कुल। मुख्यमंत्री तो बनाया ही गया, ऊपर के
उसके अलावे मुख्यमंत्री की कुर्सी छोड़ने के एवज में उनको बहुत कुछ मिल रहा था, लेकिन उन्होंने उसको स्वीकार नहीं किया, क्योंकि नीतीश कुमार मुख्यमंत्री की कुर्सी पर स्वतंत्र राज करना चाहते थे और स्वतंत्रता उनको प्राप्त है।
जी जी जी। अच्छा। अच्छा। बिल्कुल।
जब तक मुख्यमंत्री हैं तब तक तो आप Bihar के मालिक हैं ना, जो मर्जी आएगा सो करेंगे।
बिल्कुल बिल्कुल। जी, और करते भी हैं नीतीश कुमार जिस प्रकार फैसले लेते हैं।
लगातार आपने देखा होगा कि नीतीश कुमार के फैसलों पर उंगली खड़ा करने का ना तो भारतीय जनता पार्टी कभी कोशिश की है और ना अब तेजस्वी यादव करते हैं।
जी। किसी को भी नहीं। जी नहीं। बिल्कुल।
2015 से 17 तक एक कोशिश जरूर लालू प्रसाद की तरफ से हुई थी, जिससे नीतीश कुमार परेशान होकर के उन्होंने कहा था कि मैं शासन चलाने में मुझे परेशानी हो रही थी, मुझ पर दबाव बनाया जा रहा था, इसलिए हमने नाता तोड़ लिया।
जी। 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 जी।
एक बार फिर से आपको बता देते हैं, और ये हो सकता है कि जो आपका खेल समझिए है कालजयी हो जाए।
जी। जी जी।
20 तारीख को,
जी जी, बीस तारीख का चर्चा आप जी कर रहे हैं।
जी 20 तारीख को 17 तारीख 17 से 19 के बीच में एक मीटिंग रखी गई है, जो दिल्ली में, दिल्ली में, दिल्ली में होनी है, इंडिया गठबंधन की।
जी, इंडिया गठबंधन, इंडिया गठबंधन की। जी।
अभी भी इसमें कौन-कौन जाएंगे ये तय नहीं है।
अच्छा।
सीट शेयरिंग का समझौता किया जाएगा ये बात कही जा रही है, लेकिन फाइनल नहीं है।
जी। अच्छा।
नीतीश कुमार को कौन सी जिम्मेवारी दी जाएगी ये फाइनल नहीं है।
जी।
आप जब, जब भी शादी ब्याह होता है तो लड़का लड़की का नाम छपता है ना कार्ड पर, उसी के आधार पर ना आपको कहा जाता है कि आमंत्रित है फलाने के फलाने के ब्याह में, छठी होता है, जन्मदिन होता है, गृह प्रवेश होता है, सब में लिखा रहता है कि किसका गृह प्रवेश है।
जी बिल्कुल। जी। आमंत्रण जी। जी बाबा जी। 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 जी।
लेकिन नीतीश कुमार और इस I N D I A गठबंधन के बीच में कुछ भी लिखा हुआ नहीं है।
नहीं है।
मुख्य कानून वाली बात हो रही है और लालू प्रसाद अब तक तीन मीटिंग जो हुई उस मीटिंग में चक्का नचाते रहे हैं, स्टीयरिंग उन्हीं के हाथ में रहा है।
जी। जी। जी जी।
कहीं ना कहीं नीतीश कुमार को इस बात से भी नाराजगी है और ये पूरी तरह से आप मान के चलिए कि 17, 18, 19 को जो बैठक होनी है, अभी डेट शायद तय नहीं हुआ है, लेकिन लालू, हाँ, लालू प्रसाद ने कहा था कि 17, 18, 19, 17 को हो सकती है, 18, 19 उसके बाद चर्चा में आया, लेकिन 20 तारीख को एक फैसला होना है ईडी और सीबीआई के थ्रू, जिसमें तेजस्वी यादव उनके परिवार के कई सदस्यों के नाम हैं।
जी जी जी। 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 अठारह की चर्चा ज़्यादा जोरों पे है। जी जी। जी जी। जी जी। जी। जी जी, तेजस्वी यादव। बिल्कुल।
क्या होता है इस बीच में आपने देखा होगा कि और भी कई राज्यों में इस तरह की प्रक्रियाएं चल रही हैं।
जी।
इन सारी बातों को लेकर के जब आंकड़ों की बात होती है तो साफ नजर आता है कि नीतीश कुमार जो वेट एंड वॉच की स्थिति में है वो उस दिन का इंतजार कर रहे हैं कि उसका फैसला क्या आता है।
जी बाबा। जी। अच्छा, बीस तारीख का इंतजार कर रहे हैं।
बीस तारीख का इंतजार कर रहे हैं।
अच्छा।
इस बीच में सत्रह तारीख अठारह तारीख को जो भंडोल होना है वो तो हो ही जाएगा।
जी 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 जी।
अगर नीतीश कुमार के हिसाब से और नीतीश कुमार अपने हिसाब से अगर सीट शेयरिंग का फॉर्मूला नहीं तय कर पाते हैं तो आप समझिए कि इंडिया गठबंधन से नीतीश कुमार की विदाई तय है।
जी। हम्म अच्छा, तो मतलब बाबा सीट शेयरिंग ही केवल कि प्रधानमंत्री के दावेदारी भी पेश कर सकते हैं नीतीश कुमार?
सबसे पहली बात तो आती है कि वो सीट शेयरिंग का समझौता कैसे होगा और सीट शेयरिंग के समझौता में नीतीश कुमार कितना डोमिनेट कर पाते हैं।
अच्छा। अच्छा।
नीतीश कुमार के पास सोलह सीटें हैं।
बिल्कुल।
जब आप समझिए उपेंद्र कुशवाहा उनसे अलग होकर के आठ सीटों पर दावेदारी कर सकते हैं, अपने प्रतिनिधि नियुक्त कर सकते हैं, तो ऐसी स्थिति में नीतीश कुमार क्या करेंगे?
जी, आठ। जी जी बिल्कुल। जी।
नीतीश कुमार के सोलह सांसद हैं, सत्रह सीटों पर वो चुनाव लड़े थे, वो सत्रह से कम पर तो गुंजाइश नहीं करेंगे।
जी। जी। नहीं मानेंगे।
अब सत्रह से कम पे जो गुंजाइश नहीं करेंगे तो आप समझ सकते हैं उसके परिणाम क्या होंगे।
जी। बिल्कुल।
आपको क्या लगता है कि कांग्रेस और राष्ट्रीय जनता दल, वाम दल मिल करके नीतीश कुमार को सत्रह सीटें देने जा रहे हैं क्या? तो एक तो भंडोल का सबसे बड़ा कारण तो यही है। दूसरा, जिस विषय पर चर्चा करने हम चले हैं कि आखिर Bihar और यूपी कैसे भाजपा के हाथ में जाएगी, इसके पीछे भी कारण है।
जी। जी। भाजपा के हाथ में कैसे आ गया? जी।
आज भी अब 2019 के चुनाव की अगर बात करते हैं तो भारतीय जनता पार्टी ने एक सीट छोड़ करके बाकी उनचास सीटों पे, उनचालीस सीटों पे, उनचालीस सीटों पे अपनी जीत दर्ज की थी, यानी कि पूरा Bihar उसका हो गया था।
जी। उनतालीस सीटों पर जीत दर्ज की थी। जी। बिल्कुल।
नीतीश कुमार अलग हो गए, इसलिए अब मामला जो है थोड़ा सा उन्नीस बीस का हो गया है, क्योंकि सोलह सीटें उस खेमे से अलग हो गई हैं।
जी। जी जी। जी
लेकिन अभी भी दोनों खेमे की बात करें तो अधिक सीट भारतीय जनता पार्टी के पास है।
जी। भारतीय जनता पार्टी के पास।
अब नीतीश कुमार वाली सीट भारतीय जनता पार्टी को चाहिए, या तो नीतीश कुमार खुद आकर के वो सीट भारतीय जनता पार्टी को दे दें या फिर भारतीय जनता पार्टी को हरा करके मिले।
जी। अच्छा। जी। अच्छा।
दोनों ही परिस्थिति में ये 40 की 40 सीटों पर भारतीय जनता पार्टी को अपना दबदबा बनाना है और उसकी तैयारी शुरू हो चुकी है और कहीं ना कहीं नीतीश कुमार का तीर इसमें काम कर रहा है।
जी। अच्छा। जी।
वहीं अगर उत्तर प्रदेश की बात करें तो उत्तर प्रदेश की 80 सीटों में भी 60 से ऊपर, लगभग 70 के आसपास सीटें जो हैं वो अभी भी भारतीय जनता पार्टी के पास है।
जी। जी। जी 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 जी। जी।
लेकिन बचा खुचा जो सीट है, और ये लड़ाई सिर्फ 2024 की नहीं चल रही है, ये 25 और 26 की भी लड़ाई है।
जी। अच्छा, पच्चीस की भी। अच्छा।
क्योंकि आप समझिए, जैसे ही भारतीय जनता पार्टी यादव समाज को अपने तरफ आकृष्ट करने का कोशिश करेगी, जो Bihar में शुरू हो चुका है, उत्तर प्रदेश में भी लगभग शुरू होने जा रहा है, क्योंकि मोहन यादव के फ्रेम में आने के बाद अब ये चर्चा खूब होगी।
जी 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 जी। जी। जी।
हम आप जब कर रहे हैं तो आम जनता तो करेगी ही करेगी।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
और जो जो Bihar के प्रभारी थे भूपेंद्र यादव, उन्होंने ही उनको वहां पे सेट किया है।
ऐसे हाँ हाँ।
वाह।
भूपेंद्र यादव भी लंबे समय तक रहे, उन्होंने कोशिश किया कि यादवों को एकजुट करके और वोट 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 जो है उधर ट्रांसफ़र किया जा सके।
जी।
उन्होंने कोशिश भी की और बहुत हद तक कामयाब भी हुए, जिसमें रामकृपाल यादव को लाना, नंद नित्यानंद राय को आगे प्रमोट करना, ये सारी बातें लगभग क्लियर थी।
जी जी। अच्छा। जी। जी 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 जी।
लेकिन इन सभी चीज़ों को लेकर के अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है उसमें Bihar और उत्तर प्रदेश पूरी तरह से फोकस है।
जी। जी।
हिंदी पट्टी के राज्यों में भारतीय जनता पार्टी का बेहतर प्रदर्शन करना, छत्तीसगढ़, राजस्थान, मध्य प्रदेश, Bihar, उत्तर प्रदेश, बंग, बंग, आपको झारखंड, दिल्ली, इन सब राज्यों में जिस तरह से प्रदर्शन किया उसने साफ कर दिया है कि कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी अब पूरी तरह से अपने प्लान वे में आगे चल रही है और तेजस्वी यादव, अखिलेश यादव दोनों को एक फ्रेम में डाल करके और बाकी के यादवों को आगे बढ़ाना चाहती है।
जी। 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 जी।
आप बार बार सुनते होंगे कि यादव समाज के पास, इधर अभी हमारी टीम जो गई थी सर्वे करने के लिए सीमांचल में, वहाँ यादव समाज के युवा बच्चे कह रहे हैं कि हमें मिला क्या है, हमें कुछ भी नहीं मिला है, सिर्फ यादव नाम के चलते हम परेशान हैं और बर्बाद भी हैं।
जी जी जी। जी जी। जी बिल्कुल। अच्छा जी।
इसलिए हमें उस दृष्टि से देखा जाता है। और जातीय गणना का जो तीर जो है नीतीश कुमार ने भारतीय जनता पार्टी के हाथ में थमा दिया है और इसकी चर्चा इस बैठक में जो पूर्वी क्षेत्रीय परिषद की बैठक हुई उस बैठक में करके कहीं ना कहीं एक बार फिर से अमित शाह का वो जो चाणक्य वाला जो बुद्धि है उस बुद्धि को जगा दिया है कि ये जातीय जनगणना का जो कॉलम है, इस कॉलम में अगर मोहन यादव का नाम पिन कर देते हैं तो ये पूरे हिंदी पट्टी के राज्यों में जहां यादवों की संख्या ज़्यादा है वो उन्हें याद दिलाता रहेगा कि यादवों को भी भारतीय जनता पार्टी बेहतर से बेहतर विकल्प के रूप में रख सकती है।
जी जी जी। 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 जी जी, अमित शाह के साथ जो बैठे जी। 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 बाबा, यादव के साथ साथ क्या पूरे ओबीसी को साथ लिया है भारतीय जनता पार्टी ने?
देखिए, दो खेमे बने हैं, एक यादव और दूसरा गैर यादव।
जी। ये क्या गैर यादव।
गैर यादव तो ऑलरेडी पहले से थे
जी, क्योंकि प्रधानमंत्री ओबीसी समाज से हैं तो जी।
बिल्कुल बिल्कुल। तो जहां तक ओबीसी का गैर यादव ओबीसी का सवाल है, ईबीसी का सवाल है, वो तो ऑलरेडी थे ही दो खेमे में बटे हुए।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
एक या तो नीतीश कुमार के साथ जाते थे जब नीतीश कुमार एनडीए के साथ रहते हैं, या फिर एनडीए को जाते हैं जब नीतीश कुमार उधर चले जाते हैं।
जी जी। एनडीए के पार्ट होते थे। जी जी।
तो हर परिस्थिति में जहां यादव यादव गठबंधन होगा वहां, यानी लालू प्रसाद का और अखिलेश यादव का जहां गठबंधन होगा वहां से लोग अपने आप को अलग करते हैं।
जी जी जी।
लेकिन अब जो नई परिस्थिति बनी है उसमें हमने बताया ना कि जो नई यादवों की पीढ़ी सामने आई है, जो लिटरेट पीढ़ी है, वो अब उस ठप्पा को अपने ऊपर से हटाना चाहती है और इसके लिए वो कहीं ना कहीं नरेंद्र मोदी के विजन को, आइडियोलॉजी को एडॉप्ट करना चाहती है, या फिर नीतीश कुमार के साथ वो जाना चाहती है तब जब नीतीश कुमार लालू प्रसाद के साथ नहीं रहे।
जी। जी। जी जी। अच्छा।
जब आप समझ सकते हैं एक सिंपल सी बात कि 2019 के चुनाव में जब लालू प्रसाद राबड़ी देवी के बेटा लालू प्रसाद और राबड़ी देवी का तस्वीर हटा करके और चुनाव लड़ सकते हैं कि कहीं हमारे ऊपर ये आरोप ना लगे कि इनके माता पिता ने क्या किया है, तो आप समझ सकते हैं कि बाकी के यादव समाज के लोग कैसे करेंगे।
नहीं रहते। जी जी। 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 जी जी। जी जी। जी जी। जी बिल्कुल।
अब जो परिस्थिति बनी है उसमें कहीं ना कहीं मुलायम सिंह और लालू प्रसाद, इन दोनों का जो राजनीतिक सफ़र रहा है, ये दोनों के सामने खड़ा होकर के उसकी तस्वीर दिखाई जा रही है और यही तस्वीर भारतीय जनता पार्टी बार बार कैश करके, और खास करके नीतीश कुमार की भी बात अब कर लीजिए, नीतीश कुमार जब भी बैठते हैं लालू प्रसाद तेजस्वी यादव के बगल में तो पूछते हैं कि 2005 से पहले क्या था।
हम्म। जी। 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 जी जी। जी। जी बिल्कुल, मंच से भी कहते हैं वो कई बार।
तो निश्चित रूप से ये सारी चीज़ें भारतीय जनता पार्टी को फ़ायदा कर रही हैं और इस फायदे का लाभ भारतीय जनता पार्टी जरूर उठाएगी और Bihar और यूपी की तरफ अपना पूरा का पूरा फोकस कर चुकी है।
जी। चलिए, तो आज का खेल समझिए, देखिए यही था। देखिए कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी और नीतीश कुमार के बीच में जो अंडरस्टैंडिंग है वो अब बेहतरी के कगार पर है। और देखिए बाबा ने आपको साफ-साफ बता दिया कि दस, बीस तारीख, सॉरी माफ कीजिएगा, 20 तारीख का इंतजार कहीं ना कहीं नीतीश कुमार भी कर रहे हैं। 20 से पहले वो इंडिया गठबंधन की बैठकों में शामिल होते हैं या नहीं होते हैं ये देखने वाली बात है। और 20 के बाद भी उन्होंने एक रैली प्लान कर रखा है वाराणसी में, तो देखिए आगे क्या कुछ होता है। लेकिन नीतीश कुमार और अमित शाह के बीच में जो पैचअप की बातें आ रही थी उसमें कहीं ना कहीं हकीकत नजर आ रही है। फिलहाल गेम समझ में इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।